Hello friends, welcome back to my YouTube channel Learn Easy. दोस्तों, आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है The Phantom Luncheon, जो कि Hector Huge Munro द्वारा लिखी गई है। Hector Huge Munro, जिसका एक सूडो नेम है Saki. Hector Huge Munro एक ब्रिटिश राइटर रह चुके हैं। The Phantom Luncheon को साकी ने बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में एक्सप्लेन किया है। तो दोस्तों, इस स्टोरी को शुरुआत करने से पहले इसके कुछ इंटरेस्टिंग कैरेक्टर से मैं आपका इंट्रोड्यूस करवाना चाहूंगी। इस स्टोरी के सबसे मेन कैरेक्टर है सर जेम्स, जो कि एक पॉलिटिशियन है और वो अपने वोट्स को बढ़ाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इसमें सेकंड कैरेक्टर है सर जेम्स की वाइफ लेडी ड्रेकमेंटन। लेडी ड्रेकमेंटन की एक हूबहू सिस्टर का भी इस शॉर्ट स्टोरी में जिक्र किया है, जिसका नाम है मिली। और दोस्तों, इस स्टोरी में सबसे इंटरेस्टिंग जो कैरेक्टर है वो है स्मिथली डब सिस्टर्स। इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगी। तो चलिए दोस्तों, इस स्टोरी की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया, सर जेम्स जो कि एक पॉलिटिशियन है, वो अपने वाइफ को कन्विंस करते हैं कि वो स्मिथली डब सिस्टर्स को किसी अच्छे और महंगे होटल में लंच के लिए ले जाएं और उन्हें अच्छे से होस्ट करें ताकि उनके फैमिली से उन्हें खूब सारे वोट्स मिल सके। इस टॉपिक पर लेडी ड्रेकमेंटन सर जेम्स से कहती है कि मैंने आज तक बहुत से लोगों को होस्ट किया है, लेकिन सच बताऊं तो मैं स्मिथली डब सिस्टर्स को बिल्कुल भी होस्ट नहीं करना चाहूंगी, मुझे माफ कर दीजिए। एक्चुअली स्मिथली डब सिस्टर्स बहुत ही ग्रीडी किस्म की हैं। जहां पर भी वो खाना देखती है, या इस तरह से कह, कह सकते हैं, जहां पर भी वो फ्री और अच्छे क्वालिटी का खाना देखती है वहां पहुंच जाती है। इतने बड़े परिवार से होने के बावजूद भी स्मिथली डब्स सिर्फ फ्री का ही खाना ढूंढती है। बस यही वजह है जिसकी वजह से लेडी ड्रेकमेंटन उन्हें होस्ट करने से मना कर देती है। तो जैसे मैंने आपको बताया है कि इस स्टोरी में लेडी ड्रेकमेंटन की एक सिस्टर है मिली, जो हूबहू लेडी ड्रेकमेंटन की तरह ही दिखती है। लेडी ड्रेकमेंटन अपनी बहन मिली से रिक्वेस्ट करती है कि मिली, क्यों ना तुम इन स्मिथली डब सिस्टर्स को होस्ट करो और उन्हें लंच के लिए बाहर ले जाओ। इस पर मिली लेडी ड्रेकमेंटन से कहती है कि मैं तो स्मिथली डब्स को जानती तक नहीं, तो मैं उन्हें कैसे होस्ट कर सकती हूँ, और माफ़ कीजिए लेकिन मुझे उसी दिन लंच पर जाना है होटल कार्ल्टन में। इस पर लेडी ड्रेकमेंटन कहती है, ठीक है मिली, कोई बात नहीं, वैसे तुम कार्ल्टन होटल कितने बजे जाने वाली हो? मिली कहती है, मैं ठीक बारह बजे के करीब जाने वाली हूँ। और लेडी ड्रेकमेंटन मिली से कहती है, ठीक है, मैं ही स्मिथली डब्स को अटेंड करूंगी।
स्मिथली डब से मिलने से पहले लेडी ड्रेकमेंटन अपने लुक को थोड़ा सा चेंज करती है और उसके बाद वो क्लब पहुँच जाती है, जहाँ पर स्मिथली डब्स पहले से ही मौजूद रहती हैं। जैसे ही वो स्मिथली डब्स सिस्टर्स से मिलती है, तीनों सिस्टर्स थोड़ी हैरान हो जाती हैं क्योंकि लेडी ड्रेकमेंटन का लुक काफ़ी चेंज हुआ रहता है। लेकिन वो इतना गौर नहीं करती क्योंकि लेडी ड्रेकमेंटन उनसे कहती है कि लंच के लिए होटल कार्टन कैसे रहेगा? और वो तीनों सिस्टर्स सारी चीज़ों को भूलकर फ़ौरन लंच के लिए तैयार हो जाती हैं और वो सारे टैक्सी पकड़ के होटल कार्टन पहुँच जाते हैं। दोस्तों, होटल कार्टन पहुँचते से ही लेडी ड्रेकमेंटन अपना एक ड्रामा शुरू करती है, जहाँ पे वो स्मिथली डब सिस्टर्स को बेवकूफ़ बनाती हैं। दरअसल वो उन्हें सबक सिखाना चाहती हैं। तो आगे जानते हैं कि किस तरह से वो उन स्मिथली डब सिस्टर्स को बेवकूफ़ बनाती हैं। होटल पहुँचते से ही तीनों बहनें एक्सपेंसिव डिशेस ऑर्डर करने लग जाती हैं और जैसे ही खाना आ जाता है, तीनों एक ही पीछे एक खाना स्टार्ट कर देती हैं। उसी वक्त स्मिथली डब सिस्टर्स में से एक सिस्टर जिसका नाम सिसिलिया स्मिथी डब्स होता है, वो ये कहती है कि मुझे ऐसा लगता है कि अगर इंश्योरेंस एक्ट को थोड़ा बेहतर तरीके से समझा जाए तो तो उसकी अभी प्रेजेंट अर्न पॉपुलैरिटी है वो खत्म हो जाएगी। तो लेडी ड्रेकमेंटन ये कहती है कि सच में मुझे तो ये सब नहीं पता क्योंकि मैं पॉलिटिक्स के बारे में इतना कुछ जानती नहीं हूँ। और ये कहती है कि मुझे पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। ये सुनकर वो तीनों बहनें बहुत ही शौक हो जाती हैं और वो तीनों बहनें अपना कफ का, कॉफ़ी का जो मग होता है उसे नीचे रखकर लेडी ड्रेकमेंटन से कहती हैं कि आप ये क्या कह रही हैं और उन्हें घूर कर देखने लगती हैं। ये तीनों बहनें लेडी ड्रेकमेंटन से कहती हैं, आप ज़रूर मजाक कर रही होंगी। लेडी ड्रेकमेंटन कहती हैं, मैं तो पॉलिटिक्स में बहुत अनाड़ी हूँ और पॉलिटिक्स के अलावा मेरे पास और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मुझे करना होता है। इस टॉपिक पर स्मिथली डब्स की सेकंड सिस्टर अमेंडा उनसे कहती है कि मैंने तो ये सुना है कि आप तो काफ़ी अच्छी तरीके से इंश्योरेंस एक्ट के ऊपर एक स्पीच दिया था। इस पर लेडी ड्रेकमेंटन कहती है, अच्छा, मुझे तो याद ही नहीं आ रहा है कि मैं कौन हूँ। दरअसल लेडी ड्रेकमेंटन यहाँ से अपना ड्रामा स्टार्ट करती है और वो तीनों बहनों से कहने लगती है, शायद मैं किसी मेमोरी लॉस से सफ़र कर रही हूँ, तो मुझे इतना कुछ याद नहीं आ रहा है कि मैं हूँ कौन, इस धरती पर मेरा वजूद क्या है। मुझे तो सिर्फ इतना याद है कि आप तीनों बहनें मुझे कहीं पर मिली थी और आपने मुझे लंच के लिए इनवाइट किया था, इसीलिए हम लोग यहाँ पर लंच पर मिले हैं। ये सुनकर तीनों बहनें बहुत ही शौक हो जाती हैं और वो लेडी ड्रेकमेंटन से कहती हैं कि हमने आपको नहीं, आपने हमें इनवाइट किया था लंच के लिए। लेडी ड्रेकमेंटन कहती है, माफ़ कीजिए, लेकिन इस वक्त मुझे याद ही नहीं आ रहा है कि मैं हूँ कौन।
तीनों बहनें काफ़ी इंटेंस होकर लेडी ड्रेकमेंटन से कहती हैं कि आप लेडी ड्रेकमेंटन हैं और आपने हमें लंच के लिए इनवाइट किया है। लेडी ड्रेकमेंटन उन तीनों बहनों से कहती है, आप ज़रूर मुझसे मजाक कर रही हैं, मैं लेडी ड्रेकमेंटन कैसे हो सकती हूँ? और उतने में ही मिली कुछ लोगों के साथ कार्लटन होटल में ही लंच के लिए आ जाती है। लेडी ड्रेकमेंटन उन तीनों बहनों से कहती है, देखिए अभी आपने लेडी ड्रेकमेंटन का नाम लिया और वो इसी होटल में कुछ लोगों के साथ लंच पर आई है। यहाँ पर लेडी ड्रेकमेंटन भूलने का नाटक करती है। दोस्तों, मैंने आपसे शुरुआत में कहा था कि मिली जो कि लेडी ड्रेकमेंटन की तरह ही हूबहू दिखती है, बस वही उस होटल में कुछ लोगों के साथ लंच के लिए आई थी। चलिए हम आगे अपनी स्टोरी को कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पर लेडी ड्रेकमेंटन उन तीनों बहनों से पूछती है कि क्या आप मुझे बता सकती हो कि हम कहाँ मिले थे? इस टॉपिक पर तीनों स्मिथी डब्स कहती हैं कि हम आपको क्लब में मिले थे। तो इस बात पर लेडी ड्रेकमेंटन ऐसे एक्टिंग करती है जैसे उन्हें कुछ याद आ गया और वो उनसे कहती है, ओ अच्छा अच्छा, मुझे याद आ गया कि मैं कौन हूँ, थैंक यू सो मच, मैं एलन निगल हूँ जो उस क्लब में ब्रास पॉलिशिंग की एक नई मेंबर हूँ और अक्सर मैं उस क्लब में जाती रहती हूँ और वहीं पर मैंने लेडी ड्रेकमेंटन को भी देखा था। थैंक यू सो मच कि आपने मुझ पर इतना फेवर किया और आपने मुझे इतना अच्छा लंच भी खिलाया। अब चलिए, मैं, बहुत देर हो चुकी है, मैं चलती हूँ। और इतना कहकर लेडी ड्रेकमेंटन उन तीनों स्मिथी डब्स को वहीं पर छोड़कर उस होटल से निकल जाती हैं। स्मिथी डब्स तीनों बहनें बहुत ही ज़्यादा परेशान होती हैं। जैसे ही उनके हाथ में बिल आ जाता है जो उन्होंने खाना एक्सपेंसिव डिशेस ऑर्डर की थी, उसका बिल देखकर वो तीनों परेशान हो जाती हैं और बिल्कुल रोने लग जाती हैं। उस वक्त उन तीनों बहनों को अपनी गलती का एहसास होता है और वो तीनों बहनें इस हादसे के बाद पॉलिटिक्स को छोड़ देती हैं और काफ़ी सुधर जाती हैं और अपनी ज़िंदगी नए सिरे से शुरू करती हैं और अच्छा काम करने लग जाती हैं। तो दोस्तों, इस तरह से लेडी ड्रेकमेंटन ने उन तीनों बहनों को इस स्टोरी में सबक सिखाया है। आई होप आपको मेरी ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर आप इस स्टोरी का इंग्लिश, इंग्लिश में ट्रांसलेशन चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसे ही अच्छी वीडियो को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.